विवादित reality show Bigg Boss OTT season three को लेकर काफी समय से बज बना हुआ था। कंटेस्टेंट के नाम के साथ साथ चर्चा थी कि सलमान खान को भी रिप्लेस कर दिया जाएगा। अब आखिरकार इस पर मुहर भी लग गई है। 31 मई को मेकर्स की तरफ से बिग बॉस ओटीटी 3 का पहला प्रोमो जारी करते हुए बता दिया गया है कि सलमान खान की शो से छुट्टी हो गई है। इस बार बिग बॉस की गद्दी कोई और नहीं बल्कि सड़सठ साल के अनिल कपूर संभालने जा रहे हैं। सलमान की कुर्सी छीनने के बाद अब सोनम कपूर का भी रिएक्शन सामने आया है। सोनम कपूर भले ही अनिल कपूर की बेटी हैं, लेकिन उनका बॉन्ड सलमान खान के साथ भी गहरा है। दोनों ने फिल्म प्रेम रतन धन पायो में भी साथ काम किया था। अब पिता ने उनके प्रेम यानी कि सलमान खान को रिप्लेस किया है, जिस पर एक्ट्रेस ने रिएक्शन दिया है। उन्होंने अपने पिता को दुनिया का सबसे हैंडसम आदमी बताया है। सोनम कपूर ने इंस्टाग्राम स्टोरी पर जियो सिनेमा के इंस्टाग्राम हैंडल पर जारी बिग बॉस ओटीटी 3 का ऑफिशियल प्रोमो रीशेयर किया है, जिसके साथ एक्ट्रेस ने कैप्शन में लिखा है, उन्हें सबसे टैलेंटेड, मेहनती और हैंडसम आदमी मिल गया है। शो की अनाउंसमेंट तो हो गई है, लेकिन अभी तक रिलीज डेट का ऐलान नहीं हुआ है। रिपोर्ट्स की माने तो शो जून में शुरू हो सकता है। इस बार शो में दिलजीत कौर, शिवांगी जोशी, सफकनाज, वायरल वड़ा पाव गर्ल चंद्रिका, यूट्यूबर जैन सैफी और विकी जैन नजर आ सकते हैं। Show OTT platform Jio cinema पर स्ट्रीम होगा। इस स्टोरी पर आपका क्या कहना है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।